Hello friends, welcome to Meetus kitchen. आज मैं आपके लिए लाई हूँ इस तरीके का परफेक्ट Chocolate शाइनिंग गनाश बनाने का बहुत ही बढ़िया मेथड। और ये ट्रफल गनाश आपको ना ही व्हिपिंग क्रीम के साथ बनाना सिखाऊंगी और ना ही आपको अमूल फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल करना है। तो चलिए ये गनाश बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले ट्रफल गनाश बनाने के लिए आपको लेना है Dark Chocolate. तो ये मैंने मॉडे ब्रांड का लिया है और यहाँ पर मैंने दो बार यूज़ किए हैं। और अब इन दोनों बारों को मैं माइक्रोवेव में 30 से 40 सेकंड के लिए गर्म करूँगी और आप इसे डबल बॉयलर की हेल्प से भी मेल्ट कर सकते हो। तो ये लीजिए, देखिए एक बार मैंने इसे माइक्रोवेव कर लिया है और स्पैचुला से मैं इसे मिक्स करूँगी पहले। फिर अभी हमारा ये प्रॉपरली मेल्ट नहीं हुआ है तो फिर से मैं इसे माइक्रोवेव कर लेती हूँ। थर्टी सेकेंड के लिए मैंने फिर से माइक्रोवेव कर लिया है और अब हम यहाँ पर यूज़ करेंगे दूध। तो यहाँ फ्रेंड्स मैंने दूध को गर्म करके लिया है और एक चीज़ का और ध्यान रखा है कि जैसे आप अमूल फ्रेश क्रीम के साथ रिच गनाश बनाते हैं तो यहाँ पे भी आपको उस तरीके का रिच टेक्सचर लाने के लिए दूध गाढ़ा यूज़ करना है, यानी बिना मलाई का लीजिए, लेकिन जो काफ़ी गाढ़ा दूध होता है यानी मलाई के नीचे जब मलाई हटा लेते हैं आप वो, तो उस टाइम आप देखेंगे कि मोटी सी परत रहेगी दूध की, तो वो आपको लेनी है। उसमें साथ साथ थोड़ी सी क्रीम जैसी होनी चाहिए, तो आप उस दूध को गर्म कर लें और फिर यहाँ गनाश बनाने के लिए यूज़ करें तो आपका जो गनाश है वो बहुत शाइनिंग वाला बनेगा और आपको यहाँ व्हिपिंग क्रीम या फिर कोई भी ऐसी क्रीम यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये आप देख के लें। और ये देखिए यहाँ पर मैं दूध के साथ साथ आपको पूरा मेज़रमेंट बता दूंगी कि यहाँ मैंने कितना चम्मच दूध यूज़ किया है। थोड़ा सा स्पून के डिफरेंस हो सकते हैं क्योंकि अब अगर आपने आपकी स्पून की गहराई ज़्यादा है या मेरे स्पून में गहराई कम है तो एक दो चम्मच का फ़र्क पड़ सकता है, लेकिन आप अंदाजे से इस तरीके की कंसिस्टेंसी लाने के लिए इस तरीके से दूध को थोड़ा थोड़ा ही ऐड करें। तो ये देखिए फिर से मैंने इसे एक बार गर्म कर लिया है, माइक्रोवेव कर लिया है। तो आप देखेंगे कि माइक्रोवेव करने से काफ़ी हद तक ये और मेल्टेड हो गया है। और अब मैं इसमें फिर से थोड़ा-थोड़ा करके दूध ऐड करके इसे मिक्स करूँगी। तो अगर आपका जो Chocolate है वो ठंडा हो जाएगा तो वो इतना अच्छे से गर्म नहीं रहेगा, तो वो मिक्स करने में और गनाश को प्रॉपर बनाने में उतना हेल्पफुल नहीं हो पाएगा, तो आप बीच में उसे गर्म भी कर सकते हैं। अब दो चम्मच दूध और ऐड कर लेंगे और फिर इसे मिक्स कर लेंगे। तो बैचेस में दूध को ऐड करेंगे और तब तक दूध ऐड करेंगे जब तक कि हमें वो प्रॉपर परफेक्ट कंसिस्टेंसी नहीं मिल जाती जब हमारा गनाश केक पे अप्लाई करने के लिए तैयार हो। और आप देखेंगे कि गर्म दूध का यूज़ करने से कितनी बढ़िया शाइनिंग आई है। यहाँ मैंने कुछ और नहीं डाला है, पूरा गनाश आपके सामने बना दिया है। वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा और आप तभी समझ पाएंगे।
और यहाँ फ्रेंड्स एक मेज़रमेंट और बता देती हूँ। यहाँ मैंने ये आधा कप जितना दूध लिया था जब हमने शुरू में देखा है, तो ये मेरा पूरा आधा कप दूध लग गया है। अगर आप स्पून से मेज़रमेंट नहीं देखना चाहते हैं तो आप आधा कप दूध लेके भी इसे बना सकते हैं। लेकिन ये बात ज़रूर कहूँगी कि बैचेज़ में ही दूध ऐड करें। अगर गनाश बहुत पतला हो गया तो केक पे नहीं अप्लाई कर पाओगे, और अगर ये बहुत गाढ़ा हो गया तो भी आपका केक हार्ड लगेगा खाने में। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा ट्रफल गनाश बिल्कुल तैयार है और ये केक पे लगाने के लिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी में होना चाहिए। इसे बनाने के लिए मैंने 11 से 12 चम्मच दूध का यूज़ किया है, आपको थोड़ा कम या ज़्यादा भी लग सकता है। तो चलिए इसे अब हम एक पाइपिंग कोन में भर लेते हैं और फिर उसके बाद हम इसे केक पर अप्लाई करके देखेंगे कि हमारा जो गनाश है वो कितना अच्छा बना है। तो यहाँ मैंने देखिए एक स्पॉन्ज ले लिया है और पाइपिंग कोन में गनाश को भरने के बाद इस तरीके से हम पूरा अच्छे से इसको फैला सकते हैं। तो बहुत इजीली स्प्रेड हो जाता है और जब भी आप इसे फैलाएं तो पैलेट नाइफ़ को हल्का सा गर्म रखें और फिर इसे इस तरीके से फैला दें तो बहुत आसानी से आप अपने Truffle cake बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया तरीका है, गजब का तरीका है। और आपको ये गनाश बनाने का आइडिया कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो जो लोग भी क्रीम या फिर व्हिपिंग क्रीम का यूज़ नहीं करना चाहते हैं वो इस तरीके से भी रिच Chocolate Truffle ganache बनाकर तैयार कर सकते हैं। नए एफर्ट के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।